केंद्र सरकार की एफएमए सेकंड योजना अंतर्गत पर्यावरण पूरक इलेक्ट्रिक बस खरीदी करने पर सब्सिडी मिलने के कारण आनन फानन में मनपा के परिवहन विभाग ने इनकी खरीदी का निर्णय लिया।
लेकिन चार्जिंग की व्यवस्था के बिना ही इलेक्ट्रिक बसों की खरीदी होने से अब मनपा के परिवहन विभाग की बेतरतीब कार्यप्रणाली चर्चा का विषय बन गई है। बताया जाता है कि योजना के अनुसार परिवहन विभाग ने कुल 40 बसों की खरीदी की। टेंडर की शर्तों और समझौते के अनुसार Messrs AV Trans private limited company की ओर से इन बसों की आपूर्ति भी कर दी गई है। लेकिन आलम यह है कि परिवहन विभाग चार्जिंग की व्यवस्था के अभाव में केवल 22 बसों का ही संचालन कर पा रहा है। बताया जाता है कि योजना के अनुसार मनपा को प्रति बस खरीदी के लिए 45 लाख रुपए की सब्सिडी प्रदान की गई थी। टेंडर के अनुसार अब मनपा को सभी 40 बसों की आपूर्ति हो चुकी है। बताया जाता है कि इन इलेक्ट्रिक बसों के लिए वाड़ी में डिपो और चार्जिंग स्टेशन का निर्माण किया गया है। हालांकि चार्जिंग स्टेशन तो तैयार है, लेकिन बिजली की आपूर्ति नहीं होने के कारण स्टेशन क्रियान्वित नहीं हो पाया है। फलस्वरूप बसें तो वाड़ी डिपो में खड़ी हैं, लेकिन इनका संचालन नहीं हो पा रहा है। इससे मनपा की किरकिरी हो रही है। उल्लेखनीय है कि अब लकड़गंज में निर्मित चार्जिंग स्टेशन से कुछ बसों को चार्ज कर संचालन किया जा रहा है। 22 बसों का संचालन कर पाना संभव हो रहा है। बिजली आपूर्ति सुनिश्चित होने के बाद पूरी बसों का संचालन शुरू हो सकेगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.